यूपी सीएचओ भर्ती का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। यूपी में सीएचओ की भर्ती का विज्ञापन पाँच पदों के लिए ऑनलाइन जारी हो चुका है। सभी अभ्यर्थी इस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यूपी सीएचओ भर्ती के विषय में पाँच जिसका विज्ञापन जारी हो चुका है, इसके विषय में आपको बताएँगे कि कौन-कौन अभ्यर्थी इसमें भर सकता है, उम्र सीमा क्या होने वाली है और पेट का जो स्कोर है वो कितने तक मान्य होगा और इस भर्ती में हर जिले में कितनी vacancy निकाली गई है। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आप लोगों से केवल एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि इसी तरह की जो लेटेस्ट अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यूपी में सीएचओ यानी हेल्थ ऑफिसर की vacancy का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। यूपी में अब स्वास्थ्य विभाग के जरिए पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। सभी अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट पर जाकर अपना अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यूपी हेल्थ डिपार्टमेंट की ओर से पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा चुके हैं और इस भर्ती का जो लाइव एप्लीकेशन स्टार्ट होगा वो उनतीस तारीख एक दो हज़ार चौबीस या ग्यारह बजे से शुरू हो चुका है और इसमें अभ्यर्थी को ऑनलाइन आवेदन करने का मौका सात फरवरी 2024 तक दिया जाएगा। यानी आपको लगभग एक हफ्ते का समय ऑनलाइन आवेदन करने का दिया गया है। सभी अभ्यर्थी इस भर्ती में जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको उनतीस तारीख से ऑनलाइन आवेदन शुरू है और सात तारीख तक ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया चलेगी। अगर vacancy की बात करें तो जनरल अभ्यर्थियों के लिए दो हज़ार दो सौ तैंतीस पद निर्धारित किए गए हैं। वहीं ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों के लिए पाँच पाँच सौ अट्ठावन पद निर्धारित किए किए गए हैं। ओबीसी कैंडिडेट की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए एक हज़ार पाँच सौ आठ पद निर्धारित किए गए हैं। एससी वाले कैंडिडेट के लिए एक हज़ार एक सौ बहत्तर पद और एसटी वाले अभ्यर्थियों के लिए एक सौ ग्यारह पद निर्धारित किए गए हैं। इस तरह टोटल जो vacancy है वो पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों के लिए है। सबसे ज़्यादा जो पोस्ट है वो जनरल वाले अभ्यर्थियों के लिए है, उसके बाद जो ओबीसी वाले अभ्यर्थियों के लिए दूसरी पोस्ट है और एससी वाले अभ्यर्थियों के लिए ग्यारह सौ बहत्तर पोस्ट इस पे निर्धारित की गई है। दोस्तों, सबसे ज़्यादा इसमें अगर ओमेन की बात करें तो ओमेन वाले अभ्यर्थियों के लिए एक हज़ार एक सौ सोलह पद और पीडब्ल्यूडी अभ्यर्थियों के लिए दो सौ तेईस पद और ईएक्स सर्विसमैन अभ्यर्थियों के लिए दो सौ उन्यासी पद और फ्रीडम फाइटर के लिए एक सौ ग्यारह पद निर्धारित किए गए हैं। तो रिजर्वेशन के जितने भी अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी इसमें खास पद निर्धारित किए गए हैं। अगर फ्रीडम फाइटर यानी स्वतंत्रता सेनानी की बात करें तो एक सौ ग्यारह पद इनको दिए गए हैं और एक सर्विसमैन यानी भूतपूर्व सर्विसमैन के लिए दो सौ पद निर्धारित किए गए हैं, पीडब्ल्यूडी वाले अभ्यर्थियों के लिए 223 पद और महिलाओं के लिए एक सौ, एक हज़ार एक सौ सोलह पद, यानी टो, जो टोटल पोस्ट निर्धारित की गई है पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी में से, जिनमें से एक हज़ार एक सौ सोलह पद महिलाओं के लिए है, बाकी अन्य पद पुरुष के लिए निर्धारित किए गए हैं। अब बात करते हैं इस vacancy में कि जो योग्यता क्या है, इस vacancy में कौन-कौन से अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर पाएगा। तो इस vacancy की जो योग्यता निर्धारित की गई है वो आयोग के माध्यम से बीएससी नर्सिंग निर्धारित की गई है। जो भी अभ्यर्थी बीएससी नर्सिंग पास किया होगा वही इस vacancy में ऑनलाइन आवेदन कर पाएगा। साथ ही साथ इसमें गवर्नमेंट के माध्यम से एक रूल निर्धारित किया गया है कि जो भी अभ्यर्थी बीएससी नर्सिंग के साथ यूपी पीईटी 2023 का स्कोर कार्ड उसके पास होगा, वही अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएगा। अगर जिसके पास यूपी पीईटी 2023 का स्कोर कार्ड नहीं होगा तो वह इस vacancy में ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएगा। इसलिए महत्वपूर्ण अपडेट ये है कि सभी अभ्यर्थियों के पास यूपी पीईटी 2023 का स्कोर कार्ड होना अनिवार्य है, तभी वह इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे, अन्यथा वो ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, जितने भी अभ्यर्थी यूपी में सी एच ओ vacancy के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं उनको बीएससी नर्सिंग होना अनिवार्य है, तभी वो इसमें जो फॉर्म होगा वो भर पाएंगे। दोस्तों, इस भर्ती में जो उम्र सीमा निर्धारित की गई है वो सभी अभ्यर्थियों के लिए उम्र सीमा 21 से 40 वर्ष तक निर्धारित की गई है, अर्थात 21 से 40 वर्ष के अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। जिस अभ्यर्थी की उम्र सीमा 21 से कम है वह इसमें ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएगा। और साथ ही साथ इसमें उम्र सीमा में बहुत बड़ी छूट भी आयोग के माध्यम से दी गई है। अगर ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट की बात करें तो इन अभ्यर्थियों को 5 साल की छूट प्रदान की गई है, अर्थात वो 21 से 45 साल तक की उम्र में ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। और साथ ही साथ 15 वर्ष की छूट जो दी गई है वो अन्य कैंडिडेटों के लिए दी गई है। और ई एक्स सर्विसमैन के लिए लगभग 3 वर्ष की छूट प्रदान की गई है। इस तरह अगर उम्र सीमा की बात करें तो 5 साल से लेकर 3 साल तक की छूट उम्र सीमा में आयोग की माध्यम से दी गई है। और जो इसकी age limit है वो 21 साल से 40 साल के मध्य है, अर्थात 21 से 40 साल के मध्य इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, अगर इसमें आरक्षण की बात करें तो आरक्षण की जो प्रक्रिया है वो S C, S T, O B C, P W और ई डब्ल्यू एस वाले अभ्यर्थियों को इसमें आरक्षण का लाभ जो गवर्नमेंट के माध्यम से दिया जा रहा है उसको आरक्षण के माध्यम से इसमें दिया जाएगा। अन्य कैंडिडेटों को इसमें आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं दिया गया। दोस्तों, आप इस vacancy में जब ऑनलाइन आवेदन करने जाएंगे तो आपको ये डॉक्यूमेंट लेकर जाना होगा। सबसे पहले आपको एक फ़ोटोग्राफ लेकर जाना होगा। जो आपका फोटोग्राफ होगा वो, वो आ, हाल ही का होना चाहिए। साथ ही साथ आपका एक सिग्नेचर भी होना चाहिए। और आप अपना मार्कशीट जो हाई स्कूल की है उसको लेकर जाएं, इंटरमीडिएट की मार्कशीट है उसको भी लेकर जाएं।
और ऑल मार्कशीट यानी BSc nursing, PB BSc nursing, अगर आपने बीएससी नर्सिंग का कोर्स किया है या पीबी बीएससी नर्सिंग का कोर्स किया है तो इसकी भी मार्कशीट आपको लेकर जाना होगा। साथ ही साथ वैलिड कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी आप किस कैटेगरी के हैं उस कैटेगरी का आपको सर्टिफिकेट भी लेकर जाना होगा और साथ ही साथ valid photo ID address proof के साथ लेकर जाना होगा। UP nursing midwife council registered में आपको उसका सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना होगा। तो डोमेंशियल सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना होगा। ये आयोग के माध्यम से इतनी निर्धारित लिस्ट डॉक्यूमेंट की निर्धारित की गई है जिनको आपको ऑनलाइन आवेदन में इनकी आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों, अगर Distric wise vacancy की बात करें तो आगरा में जो पोस्ट निर्धारित की गई है वो अड़सठ पोस्ट निर्धारित की गई है। अलीगढ़ में इसी तरह पैंतालीस पोस्ट, अंबेडकर नगर में बारह पोस्ट, अमेठी में लगभग उनहत्तर पोस्ट, अमरोहा में लगभग तेईस पोस्ट, औरैया में चौबीस पोस्ट, अयोध्या में उनहत्तर पोस्ट, आजमगढ़ में अट्ठासी पोस्ट, बागपत में सत्रह पोस्ट, बहराइच में दो सौ उनतीस पोस्ट। सबसे ज़्यादा पोस्ट जो है वो बहराइच के लिए है। बलिया जिले के लिए एक सौ पैंतीस पोस्ट, बलरामपुर के लिए लगभग एक सौ सात पोस्ट और बांदा के लिए नब्बे पोस्ट, बरेली के लिए निन्यानवे पोस्ट और बस्ती के लिए सैंतीस पोस्ट और बिजनौर के लिए लगभग तैंतालीस पोस्ट और इसी तरह बुलंदशहर के लिए लगभग चौंतीस पोस्ट इसमें निर्धारित की गई है। अगर चित्रकूट की बात करें तो इसमें उनतीस पोस्ट निर्धारित की गई है। देवरिया के लिए एक सौ छह पोस्ट और इटावा के लिए पाँच पोस्ट, इटावा के लिए सत्रह पोस्ट, फर्रुखाबाद के लिए लगभग पचास पोस्ट और फतेह फतेहपुर के लिए लगभग साठ पोस्ट निर्धारित की गई है। इसी तरह फिरोजाबाद की बात करें तो अड़तीस पोस्ट और गौतम बुद्ध नगर की बात करें तो बयालीस पोस्ट, गाजियाबाद की बात करें तो चौंतीस पोस्ट और गाजीपुर की बात करें तो दो सौ तेरह पोस्ट। सबसे ज़्यादा पोस्ट अगर इसमें निर्धारित है वो गाजीपुर के लिए है। तो जितने भी अभ्यर्थी हैं तो गाजीपुर में Distric के लिए इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो गोंडा के लिए एक सौ चौवन पोस्ट, हमीरपुर के लिए अठहत्तर पोस्ट और हरदोई के लिए लगभग पच्चीस पोस्ट, हाथरस के लिए एक सौ छिहत्तर पोस्ट, जलौन के लिए लगभग तिरानवे पोस्ट, जौनपुर के लिए दो सौ छत्तीस पोस्ट और झांसी के लिए सड़सठ पोस्ट। इसी तरह कन्नौज के लिए इकतीस पोस्ट और कानपुर देहात के लिए उनसठ पोस्ट निर्धारित की गई हैं। इसी तरह कानपुर नगर की अगर बात करें तो उन्यासी पोस्ट, कासगंज के लिए सोलह पोस्ट, कौशाम्बी कौशाम्बी के लिए लगभग सड़सठ पोस्ट इसमें निर्धारित की गई है। लखीमपुर खीरी के लिए दो सौ दो पोस्ट, ललितपुर के लिए तिरासी पोस्ट, लखनऊ के लिए चालीस पोस्ट और महाराजगंज के लिए लगभग एक सौ छियानवे पोस्ट इसमें निर्धारित है। मऊ की बात करें तो साठ पोस्ट, मेरठ की बात करें तो तेईस पोस्ट, मिर्जापुर की बात करें तो इकतालीस पोस्ट निर्धारित है। मुरादाबाद की बात करें तो दस पोस्ट, मुजफ्फरनगर की बात करें तो चौदह पोस्ट, पीलीभीत की बात करें तो उनहत्तर पोस्ट और लगभग प्रतापगढ़ की बात करें तो एक सौ अस्सी पोस्ट। तो इस तरह जो टोटल पोस्ट है वो पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों के लिए आपको ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। तो ये Distric wise vacancy है, जहां जिस Distric में vacancy सबसे ज़्यादा है वहां अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे।